नमस्कार, किस्मत कनेक्शन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ कीर्ति कंसल। आज जानेंगे क्या कहता है आपका भाग्य, आपका सितारा। किस्मत कनेक्शन में वक्त हो चला है स्टूडियो में मौजूद हमारे खास मेहमान से आपका परिचय कराने का। स्टूडियो में हमारे साथ famous tarot card reader Ranjana Rana ji मौजूद है। बहुत बहुत स्वागत है रंजना राणा जी आपका।
नमस्कार।
रंजना राणा जी सबसे पहले बताएँगे आज का विचार, उसके बाद क्या कहता है प्रदेश का दिन, और उसके बाद हम जानेंगे नंबर्स के माध्यम से कि क्या कुछ कहते हैं आपका भाग्य, आपके सितारे। सबसे पहले जानेंगे आज का विचार।
आज का विचार हम आपको बताना चाहते हैं कि जो दिल में उतर जाते हैं उनको आप संभाल के रखिए, मगर जो दिल से उतर जाते हैं उनसे थोड़ा सा आप संभल के रहिए। इस बात को अगर आप हमेशा ध्यान में रखेंगे तो आपको जिंदगी में हमेशा खुशियां ही खुशियां मिलेंगी।
चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और कार्यक्रम के पहले कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं विकास। विकास पूछिए, क्या पूछना है आपको?
जी जॉब नहीं लग रही जी मेरी। मेरा जन्म है जी सोलह जून उन्नीस सौ नवासी सुबह चार बजे।
ठीक है, जॉब नहीं लग रही है। आपकी डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
सोलह जून उन्नीस सौ नवासी सुबह चार बजे।
सुबह चार बजे। और एक बार दोबारा से डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
सोलह जून उन्नीस सौ नवासी।
सोलह जून उन्नीस सौ नवासी।
जून उन्नीस सौ नवासी।
हाँ जी, सुबह चार बजे।
चलिए कार्ड्स और नंबर्स के माध्यम से आपको बताते हैं कि आखिरकार दिक्कत क्या आ रही है।
विकास जी, हम देखते हैं कि थोड़ा प्रॉब्लम ज़रूर है आपकी लाइफ में, थोड़ी अप एंड डाउन बहुत ज़्यादा रहता है। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप बाजरा और चीनी का दान रोज़ करना शुरू कीजिए। सूर्य को जल अवश्य दीजिए, जिससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलने वाला है। इसके साथ साथ हम आपको देख रहे हैं, जैसे कि कार्ड्स में दिखाई दे रहा है कि आपका डेफिनेटली दो महीने के अंदर अंदर जॉब अवश्य मिल जाएगी। इसके साथ साथ हम आपको एक और सजेशन देना चाहते हैं कि हर मंगलवार आप मंदिर जाना जरूर शुरू कर दीजिए। कहीं पे आप थोड़ा सा हिम्मत हार गए हैं, मगर इसको आपको हिम्मत को बुलंद करने के लिए हम आपको ये छोटे-छोटे दो उपाय बता रहे हैं, इनको आप कीजिए तो डेफिनेटली दो महीने के अंदर अंदर आपकी बहुत ही अच्छी नौकरी लग जाएगी।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया विकास कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। और भी दर्शक जो ये कार्यक्रम देख रहे हैं जरूर इस कार्यक्रम में जुड़े। और अब पूछते हैं कि सबसे पहले प्रदेश का दिन क्या कहता है।
प्रदेश वालों का दिन हम देखते हैं बहुत अच्छा तो रहने वाला है, मगर साथ साथ बहुत ज़रूरी है कि आज का दिन थोड़ा समय आप मेडिटेशन में गुजारें और ज़रूर कोई आपके घर के पास अगर मंदिर होगा तो वहाँ आप ज़रूर हनुमान जी के दर्शन करने जाइएगा, उनका आशीर्वाद लीजिए और अपने काम आरंभ कीजिए। इससे आप देखेंगे आपका दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक थोड़ा सा और आपको सजेशन देना चाहते हैं कि वाहन चलाते समय थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इसके अलावा दिन आपका बहुत ही ज़्यादा अच्छा चलने वाला है।
चलिए अब सबसे पहले एक और दर्शक जुड़ चुके हैं हमारे साथ, पूनम। पूनम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पूनम कहिए, क्या कुछ पूछना चाहती हैं आप?
हाँ जी, नमस्कार जी।
जी नमस्कार।
मैं अपने स्वास्थ्य के बारे में पूछना चाहती हूँ, स्वास्थ्य मेरा ना ठीक नहीं रहता।
हम्म।
कि टेस्ट उस्ट करवाती हूँ उसमें आता भी कुछ नहीं, पर स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता।
ठीक है, अपनी डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
मेरी है चौबीस अगस्त उन्नीस सौ सतासठ।
24 अगस्त उन्नीस सौ सतासठ। चलिए कार्ड्स और नंबर्स के माध्यम से बताते हैं कि आखिरकार दिक्कत कहाँ आ रही है और फिर जो उपाय बताएँगे उन्हें जरूर अपनाइएगा, आपके स्वास्थ्य में जरूर सुधार आएगा।
पूनम जी, आपके नंबर और कार्ड्स के हिसाब से यही दिखाई दे रहा है कि आप टेंशन बहुत ज़्यादा लेती हैं, आपकी नर्व्स बहुत ज़्यादा वीक हो गई हैं और ये परेशानी जो आप लेती रहती हैं सारा टाइम, इससे आपके अंदर एक डिप्रेशन टाइप बनने लग गया है जिसको आपको ज़रूर बहुत जल्द निकालना पड़ेगा, नहीं तो आपकी प्रॉब्लम बढ़ती चली जाएगी। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप एक तो ओम नमो शिवाय का जाप करते रहिए, इससे जो इमोशनल स्टेबिलिटी है वो आ जाती है और जितना भी हो सके दो रोटी, गुड़ और काला तिल का आप दान करना शुरू कर दीजिए गाय को रोज। और इसके अलावा अपने बेड पे मत लेटिए, जितना भी हो सके आप वॉकिंग कीजिए ताकि आपकी ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव हो और आपकी हेल्थ जल्दी से ठीक हो जाए। ये जो प्रॉब्लम सारी आ रही हैं ये आपको खुद ही देखनी पड़ेंगी, डॉक्टर्स इसमें बहुत थोड़ी मदद कर सकेंगे।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगले दर्शक देवीलाल हमारे साथ जुड़ चुके हैं फरीदाबाद से। देवीलाल जी पूछिए, क्या कुछ पूछना है आपको?
नमस्कार जी।
नमस्कार।
जी कहिए।
जी मेरे मैं ये पूछना चाहता हूँ, मेरे मेरी है ना जॉब वगैरह की बड़ी प्रॉब्लम है, जॉब नहीं लग पा रही है मेरी।
ठीक है, आपकी डेट
डेट ऑफ
मैं काफी आठ अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी।
ऑफ बर्थ? 8 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी। चलिए कार्ड्स और नंबर्स के माध्यम से बताएँगे दिक्कत कहाँ आ रही है और कब तक आपकी अच्छी जॉब आपको मिल जाएगी, ये आपको बताएँगे।
नमस्कार जी।
ये देख रहे हैं कि देवीलाल जी आप बिल्कुल भी फिक्र मत कीजिए, आपकी जॉब बहुत जल्द लगने वाली है। अभी ये सिचुएशन ऐसी बनी हुई है जैसे कि आपको लग रहा है कि सब तरफ से आप घिरे हुए दिखाई दे रहे हैं। बहुत ज़रूरी है कि आप दुर्गा चालीसा का पाठ करना शुरू कीजिए, आपके अंदर एक हिम्मत आनी बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ हम आपको सजेशन देते हैं कि हर शनिवार वाले दिन आप ज़रूर कोई भी काली वस्तु का आप दान कर सकते हैं, जैसे कि आप उड़द की दाल को है काले कपड़े में बांध के वो किसी भी ज़रूरतमंद को देना शुरू कर दीजिए। ये इसी कारण आपके जो ऑब्स्टिकल्स हैं आपकी लाइफ में आ रहे हैं।
बहुत
इसको अगर आप फॉलो करेंगे इससे बहुत जल्द आपको जॉब भी मिल जाएगी और आप इसमें बहुत तरक्की भी करेंगे। तो ये जॉब आपको एक महीने के अंदर अंदर मिल सकती है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया देवीलाल जी कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। अब कार्यक्रम में बिना देर के आगे बढ़ते हैं और जान लेते कि नंबर एक वालों के लिए दिन क्या कहता है।
नंबर एक वालों के लिए हम देखते हैं दिन बहुत बेहतर है और इनका आज का दिन बहुत बेहतर है। अगर ये कोई ना कोई अपने घर या प्लॉट या अपने घर जिसमें रह रहे हैं उसमें कोई साज सजावट कराना चाहते हैं तो आज का दिन बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। ज़रूर कहीं ना कहीं आप निवेश करने का सोचिए और जितना भी हो सके थोड़ा भी हो उसको भी थोड़ा सा निवेश ज़रूर कीजिए, नहीं तो अपने घर में जो भी आप चेंजेस लाना चाहते हैं उसके लिए आज का दिन बहुत ही बेहतर रहेगा। इसके साथ साथ रंग भी आपका बहुत सुंदर है, वो है लाल, और आपका जो अंक है वो है नंबर नौ। आप घर से आज निकलने से पहले थोड़ा सा गुड़ खा के निकलेगा, फिर आप देखिए आपके काम बहुत जल्द बनने लग जाएंगे।
चलिए अब आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कि नंबर दो वालों के लिए दिन क्या कहता है।
नंबर दो वालों के लिए हम देखते हैं थोड़ा मेहनत करने वाला दिन है, थोड़ा बहुत ज़्यादा कर्मठ इनको करना पड़ेगा और कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा दूरंदेशी में नहीं जा रहे हैं, ये अपने आसपास जो सिचुएशन है उसी को देख के वो थोड़ा सा घबराए हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके लिए हम आपको सजेशन यही देते हैं कि इतना घबराने से कोई फ़ायदा नहीं है। आप ज़रूर हनुमान चालीसा का आज पाठ कीजिए और इसको आप करते रहिएगा रोज़, क्योंकि आपके अंदर एक थोड़ी सी जो हिम्मत है, जो थोड़ी सी टेंशन है, वो दोनों खत्म होंगी। और इसके लिए आपको ये जो पाठ हमने आपको बताया है इसको आप करना शुरू कीजिए, इससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा। आपका रंग बहुत बेहतर है, पीला रंग है और आपका जो अंक है नंबर तीन।
येलो आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है, नंबर तीन आपके लिए शुभ अंक रहने वाला है। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कि नंबर तीन वालों के लिए दिन क्या कहता है।
नंबर तीन वालों के लिए भी हम देखते हैं दिन तो बहुत अच्छा है, पूरा इनके कंट्रोल में रहेगा दिन और इनको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा अपने घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं उनकी आज स्वास्थ्य का इनको ध्यान रखना पड़ेगा और जितना भी हो सके उनकी सेवा अवश्य कीजिए, उनका आशीर्वाद अवश्य लीजिए और बिल्कुल घबराएं नहीं किसी भी बात के लिए, क्योंकि जो भी प्रॉब्लम आई है बहुत जल्द खत्म होने वाली है। इसके साथ साथ हम आपको सजेशन यही देते हैं कि आप थोड़ा दूध में चीनी देकर किसी भी ज़रूरतमंद को आप देंगे तो उससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलने वाला है। ये छोटा सा उपाय आप कीजिए, उससे बहुत लाभ मिलेगा आपको। आपका जो रंग है वह है सफ़ेद और आपका जो अंक है वो है नंबर दो।
सफेद आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है और नंबर दो आपके लिए शुभ अंक रहने वाला है। इसी के साथ आपका दिन आज बहुत अच्छा जाने वाला है, घबराने की जरूरत नहीं है, जो उपाय बताए गए हैं उन्हें जरूर अपनाएगा। अब आगे बढ़ेंगे, जान लेंगे कि नंबर चार वालों के लिए दिन क्या कहता है।
नंबर चार वालों के लिए हम देखते हैं थोड़ी सी प्रॉब्लम दिखाई दे रही है, सब तरफ से थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हैं, इनकी हेल्थ को लेके भी है, इनको बच्चों से भी प्रॉब्लम दिखाई दे रही है, मगर हम आपको यही सजेशन देते हैं, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा पेशेंस आप रखिए। ये जो भी प्रॉब्लम्स आप, आपकी आई हैं बहुत जल्द ठीक हो जाएंगी। घर में जो टेंशन हैं इसके लिए एक छोटा सा उपाय है, अगर आप गुड़ के सेव लें, उस पर थोड़ा सा सिंदूर लगा के आप पक्षियों को डालना शुरू कीजिए, उससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि जो भी ये टेंशन परेशानी है वो आपकी ख़त्म होने वाली हैं और ये उपाय से बहुत जल्दी फ़र्क पड़ेगा। अगर आपको इनको लेने में मुश्किल है तो आज से आप मीठी रोटी बनाइए चीनी डाल के अच्छे से और उनको पक्षियों को डालना शुरू कीजिए, उससे भी बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलने वाला है। आपका रंग जो है वो है हरा और आपका जो अंक है वो है नंबर पाँच।
नंबर पाँच आपके लिए शुभ अंक रहने वाला है, हरा आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है। इसी के साथ अगर आज आपका दिन प्रॉब्लम से भरा रहा, अगर आपको भी लगा, क्योंकि मैम ने तो कार्ड्स के माध्यम से बता ही दिया है, तो ये जो उपाय बताए गए हैं विशेषकर आपको पक्षियों को खिलाना होगा। जो उपाय बताए गए उसे जरूर अपनाइएगा, इससे आपका दिन और ज्यादा अच्छा हो जाएगा। अब जान लेते हैं कि नंबर पांच वालों के लिए ये दिन क्या कहता है।
नंबर पाँच वालों के लिए ये दिन अच्छा तो बहुत है और डेफिनेटली ये शो कर रहा है कि कहीं पे आप ट्रैवल के लिए जाएंगे और ट्रैवल में आपको जो भी कार्य के लिए जाएंगे उसमें आपको थोड़ा सा सतर्क रहना पड़ेगा और ट्रैवल के दौरान भी आपको अपने सामान का थोड़ी सी सतर्कता बरतनी पड़ेगी और जिस काम के लिए भी जाएंगे उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि घर से निकलने से पहले आप गणेश चालीसा का पाठ कीजिए और एक छोटी इलायची खा के घर से निकलिए ताकि आपके सारे काम बहुत अच्छे से और बहुत जल्द ठीक हो जाएं। आपका जो रंग है वो है फिरोजी और आपका जो अंक है वो है नंबर छः।
तो नंबर पांच वालों के लिए शुभ रंग जो है फिरोजी रहने वाला है, शुभ अंक नंबर छह रहने वाला है। जितने भी दर्शक ये कार्यक्रम देख रहे हैं इस कार्यक्रम में जुड़े रहे। हम एक छोटे से ब्रेक यहाँ पर ले रहे हैं, लेकिन ब्रेक के बाद हम जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। आज जान रहे हैं कि क्या कहता है आपका भाग्य, आपका सितारा, और सीधा नंबर की ओर रुख करते हैं और जान लेते हैं कि नंबर छह वालों के लिए दिन क्या कहता है और आज कैसा रहेगा नंबर छह वालों के लिए दिन।
नंबर छह वालों के लिए हम देखते हैं दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। घर परिवार में पूरा सुख होगा, आपको घर में पूरी इज्जत, पूरा आपको सपोर्ट मिलने वाला है। आ, काम काज में हम देखते हैं ज़रा ज़्यादा दिक्कत आने वाली है, मगर उसको थोड़ा सा आ, ठीक करने के लिए हम आपको एक छोटा सा उपाय बताते हैं और उसमें यही है कि आप घर से निकलने से पहले आप ज़रूर थोड़ा गुड़ और दो रोटी किसी भी गाय को देकर निकलेंगे, उससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलने वाला है। अदरवाइज जो आपका दिन है बहुत बेहतर है। रंग आपका है ब्लैक और आपका जो अंक है वो है नंबर आठ।
चलिए नंबर आठ रहने वाला है आपके लिए शुभ अंक और इसी के साथ कार्यक्रम की अगली कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं मीना। मीना पूछिए, क्या कुछ पूछना चाहती हैं आप?
आप हैं हमारे साथ मीना?
हाँ जी हाँ जी।
जी जी, पूछिए।
हाँ जी बेटे के बारे में पूछना चाहती हूँ जी।
हाँ जी।
ठीक है, जो पूछना चाहते हैं वो भी बताइए और उनका डेट ऑफ बर्थ।
सत्ताईस अगस्त दो हज़ार तीन जी।
ठीक है, क्या दिक्कत क्या आ रही है?
पढ़ाई।
पढ़ाई में थोड़ा कमज़ोर चल रहा है वो।
ठीक है, ठीक है, चलिए कार्ड्स और नंबर्स के माध्यम से बताते हैं कि कहाँ दिक्कत आ रही है और क्यों वो पढ़ाई के क्षेत्र में थोड़ा पीछे हैं।
नाइन। हाँ देखिए, हम आपके जो बेटे का प्रॉब्लम है वो ये है कि वो थोड़ा कंफ्यूज रहता है बहुत ज़्यादा। हिम्मत उसमें कम नहीं है, मगर कंफ्यूजन थोड़ी उसके दिमाग में ज़्यादा रहती है। उसके लिए हम आपको एक छोटा सा उपाय बताना चाहते हैं। उसमें ये है कि आप डेफिनेटली जो बुधवार वाले दिन मिस्सी रोटी, अगर या तो रोज़ हो सके तो बहुत ही बेहतर होगा, मिस्सी रोटी आप रोज़ डालना शुरू कर दीजिए चींटी और चिड़ियों को, उससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलने वाला है। बेटे में हिम्मत बहुत ज़्यादा है, मगर कंफ्यूजन थोड़ी सी ज़्यादा दिखाई दे रही है। और इसमें यह भी हम आपको सजेशन देते हैं कि बच्चे को आप सजेस्ट कीजिए कि रोज़ गायत्री मंत्र का जाप 11 बार ज़रूर करे, सुबह करे या जिस भी समय आपको उसको मिलता है वो ज़रूर करना शुरू कीजिए। उसके बाद आप देखेंगे उसकी हिम्मत तो खैर काफ़ी अच्छी है, हिम्मती है, मगर उसकी जो दिमाग की कंफ्यूजन है वो खत्म हो जाएगी और आगे चलकर वो बहुत ही ज़्यादा तरक्की करने वाला है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मीना। अगले दर्शक सोनिया हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सोनिया पूछिए।
हाँ जी मैम, मैं मैं ना कभी भी कुछ लेने जाती हूँ, कुछ नौकरी करने जाती हूँ ना, वो सक्सेसफुल होती नहीं है मेरी।
ठीक है, आपकी डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
एक दिसंबर 1997।
एक दिसंबर 1997। चलिए कार्ड्स और नंबर्स के माध्यम से बताते हैं दिक्कत कहाँ आ रही है और किस तरह से आपको तैयारी करनी है अपनी नौकरी पाने के लिए, ये भी आपको बताएँगे और जरूर उन्हें नोट कीजिएगा।
सोनी जी, हम ये देखते हैं कि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं, हिम्मत ज़रूर बहुत ज़्यादा करती हैं, मगर इसमें प्रॉब्लम आपको डेफिनेटली इसलिए हो जाती है कि हिम्मत करने के बाद जब आपको सक्सेस नहीं मिल पाती, आप परेशान हो जाती हैं। अपनी हिम्मत मत हारिए, इमोशनली अपने आप को थोड़ा सा कंट्रोल करना शुरू कीजिए, शिव चालीसा का पाठ कीजिए और हो सके तो सोमवार वाले दिन आप ज़रूर ग्यारह सोमवार के शिव जी के व्रत रखिए, उससे आपके अंदर एक स्टेबिलिटी आएगी और अगली नौकरी पे जब आप जाएँगे उसमें आपको सक्सेस अवश्य मिलेगी। आप बिल्कुल घबराएँ नहीं और जाने से पहले अपनी नौकरी पे रोज ओम गणेशाय नमः का पाठ 108 बार कीजिए, फिर आप देखिए आपकी नौकरी अच्छी भी लगेगी और उसमें आप बहुत ज़्यादा तरक्की भी करेंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। अब आगे बढ़ेंगे, जान लेंगे कि नंबर सात वालों के लिए दिन क्या कहता है।
नंबर सात वालों के लिए हम देखते हैं स्वास्थ्य से रिलेटेड कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हैं, इमोशनली भी थोड़ा लो फील कर रहे हैं। हिम्मत देखिए, आपको हम आपको सजेस्ट करते हैं कि अच्छा बुरा टाइम सबके ऊपर आता है, अगर अच्छा टाइम नहीं रहता तो बुरा भी नहीं रहेगा। इसी सोच के साथ अपने अंदर हिम्मत लाइए और जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनको पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आप फेस कीजिए। इस प्रॉब्लम से क्या आपको सीख मिल रही है वो आप सोचिए और पूरे समझदारी के साथ अपना जो भी प्रॉब्लम है उसको आप सुलझा लीजिए। इसके साथ साथ हम आपको सजेशन ये भी देते हैं कि आप ज़रूर राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना शुरू कीजिए। आप इसको 21 दिन कीजिए, फिर आप देखेंगे आपकी स्वास्थ्य रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उसमें बहुत फर्क पड़ेगा।
एंड काफ़ी हद तक ठीक भी हो जाएंगी। इसके साथ साथ जो आपका रंग है वो है ब्राउन एंड मजेंटा और आपका जो अंक है वो है नंबर सात।
चलिए कार्यक्रम के अगले दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बलजीत। बलजीत पूछिए, क्या कुछ पूछना चाहते हैं आप?
मैडम मेरा लड़का है वो पढ़ाई में वीक है थोड़ा सा, उसके बारे में पूछना है।
ठीक है, डेट ऑफ बर्थ और उनका नाम बता दीजिए।
सत्रह छः दो हजार नौ।
सत्रह छह दो हजार नौ और उनका नाम?
नाम है जशन गिल।
ठीक है, अभी कार्ड्स और नंबर्स के माध्यम से बताते हैं कि आखिरकार दिक्कत कहाँ आ रही है और जो उपाय बताएंगे वो जरूर अपनाइएगा, आपको जरूर लाभ मिलेगा।
देखिए आपका बेटा थोड़ा वीक ज़रूर है, मगर इसमें यही है क्योंकि इसकी लाइफ में राहु और केतु का कंजंक्शन आ रहा है, जिस करके ये हिम्मत तो करते हैं मगर इसमें इनको सक्सेस नहीं मिल पाती है। उसके लिए हम आपको सजेशन देंगे कि हर मंगलवार किसी भी अपंग को आप गुड़ से बनी हुई कोई भी वस्तु खिलाना शुरू कर दीजिए और ये आपको करते रहना पड़ेगा। साथ साथ रोज बाजरा और चीनी का भी दान कीजिए चिड़ियों और चींटियों को, फिर आप देखिएगा आपके बेटे की जो कंसंट्रेशन है वो आ जाएगी। नहीं तो वो छोटी छोटी बात को लेकर परेशान हो जाता है और उसकी जो कंसंट्रेशन है वो खराब हो जाती है। लड़का आपका बहुत अच्छा है, हिम्मती है, मेहनती है, मगर थोड़ा सा उसको लाड प्यार की भी ज़्यादा ज़रूरत है और जो इसके माइंड में कंफ्यूजन है उसको ठीक करने के लिए हमने आपको उपाय बता दिए।
हम्म ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब आगे बढ़ेंगे, जान लेंगे कि नंबर आठ वालों के लिए दिन क्या कहता है।
नंबर आठ वालों के लिए हम देखते हैं पूरी हिम्मत के साथ उनको अपने काम करने पड़ेंगे और साथ साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि आराम से बैठकर अपनी लाइफ की प्लानिंग कीजिए। अपने जो पैसे को लेके, अपने काम काज को लेके प्लानिंग की बहुत ज़रूरत है। एक बारी प्लानिंग आप कर लेंगे उससे आपकी लाइफ में बहुत बेहतर जो है उसके रिजल्ट्स मिलेंगे। कहीं पे एक कंफ्यूजन आई हुई है इन सब बातों को लेकर और आराम से आज इसको बैठकर पहले आप सुलझाएं, उसके बाद ही आगे आप बढ़ें। नहीं तो जो आपने अभी तक संजोया है उसमें कहीं ना कहीं आपका लॉस ना हो जाए। इसको आज प्लानिंग का दिन मानकर आप चलिएगा। और उसके साथ साथ जो रंग है आपका बहुत सुंदर है वो है सिल्वर ग्रे और अंक जो है वो है नंबर चार। किसी भी ज़रूरतमंद को आज आप भर पेट खाना खिलाएं, उससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है।
चलिए अब सीधा जान लेते हैं कि नंबर नौ वालों के लिए दिन क्या कहता है।
नंबर नौ वालों के लिए हम देखते हैं कहीं ना कहीं इमोशनली इनकी फैमिली लाइफ में प्रॉब्लम्स दिखाई दे रही हैं, मगर ये जो भी प्रॉब्लम्स हैं बहुत जल्द ठीक होने वाली हैं और आपको जिस तरह पहले आपका घर में इज्जत और मान होती थी वो ज़रूर आपको होगा। इसके साथ साथ अपने घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं उनसे आप रोज़ जब भी आप घर से निकले आशीर्वाद लेके निकलें, फिर आप देखिए आपका जो टाइम है बहुत ही अच्छा निकलेगा और आपके हर दिन एक अच्छा दिन निकलने वाला है। तो इसके साथ साथ जो रंग है वो है केसरिया और अंक जो है वो है नंबर एक। सूर्य को जल देकर घर से निकलिएगा, आपका दिन आज का बहुत ही बेहतर निकलने वाला है।
चलिए, तो सभी नंबर्स हमने जान लिए कि किनका दिन कैसा जाने वाला है। बहुत बहुत शुक्रिया रंजना राणा जी अपना कीमती समय हमें देने के लिए, और तमाम वो दर्शक जो लगातार ये कार्यक्रम देख रहे थे उन सभी का शुक्रिया इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। कल फिर से आप इस कार्यक्रम में जुड़ सकते हैं, जो भी समस्या आपको आ रही है वो पूछ सकते हैं। हम कल फिर हाजिर होंगे। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।